इधर देखके बताओ की गरम रहे चाँ तमाग मन क्या अच्छा तमाग मन क्या अग ने बरम जो यो अच्छा अग ने बरम जो आग दिख्टा रहे को विरालुले क्या कर दिया है तब तो आज आपकी भी शामत नहीं है और बिराली की भी शामत नहीं है अच्छा तब यह कैसे है आज तल से थोड़ी ठीक है या नहीं ठीक है अच्छा तो आपने आज गरम निकाला ना आपने चू यू को बन क्यू कर दिया अभी तो मौसम बदली हो रहा है अभी नहीं बन करते थोड़े तो ज्यादा अगी तर नहीं एक रूपर है अभी प्रणाम पहला ग्राम राम जोट कैसे हैं आप सब उमीद करते हूं सब मस् क्लास और एकनम फिट और फाइन हो गए तो अभी बद चुका है कुछ साड़े साथ और मेरा सुबा से नीचे आना हो गया था जैसा कि आप लगों को पता है कि मैं छे बजने में पांच मिनट कम पे नीचे आ गई थी मैं पहले आई थी उसके बाद दूद क्यूंकि दूद कि और में हम लोगों ने मंमी का खुदर पुदर कुछ काम चल रहा है कि मतीरित ये मेरी सासु मा का कुल खुदर पुदर चर्रक्टर का मतलब क्या होता है कि मैं लगा जाड़ू पोचा लिए बाहर का इसने लगाया जाड़ू पोचा अधर ना को ममी फोन में ये ये टोटली जूट है यह तोटली जूट है, मम्मी जालू कोचा दिया, तो यह माता जी अपना छोटा मोटा काम इधर जैसे दारी ने कोई समान छोड़ दिया, फूलों में पानी डाल रहे हो, और आज भैकी तो महां गई, धाल पार पूर कबार रहे हो, क्योंकि कल थोड़ा सा, यह क्या कहते है दानी ने, मम्मी अभी हटाईंगे, हटाईंगे, आप चिंता ना करो, तो यह दानी ने थोड़ा सा, यहां काल, हाट प्रोनिंग करी है, उनकी फाइकर्स की, यह देखे, तो यह सब मम्मी हटा रही है, यह मतारी का काम लिए, करना पड़ता है करोगे नहीं तो फिर जी होगे कैसे थोटा मोटा करना पड़ता है और दिल लगा लिया मुझे को काम कराके माथ कीन हमें दिया एक सुन्दर सा एक जिदे खा जोगा लेकिन उस्सें हमते पेड़ को हिला दिया तो यह पका पका ये एक चिकु का फूट मिला है बति कितना वेगा कि भीगन मैं क्हां कि मैं कि खा लोग्या हा है इस देकि खूण बढता खालो यह बढ़ता अधा종 मैं खाल ओ झालू क्या हूँ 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 ने बहुत गिरा दियने क्या करों लेकिन या बहुत लगे था है Update करूं चुरिया रहने नहीं देती है तो एक निली सुना दुजा तो सुना राथी बयाँ तो कभ रात्ती ब्याल ने सुनाने दो तो मतारी का आज मूड नहीं है सुनाने का तो ये दानी ने ये एक अभी तो आपका टाइम आने वाला है क्या बोलो तो अभी तो आप घर में मिलो गई नी क्या ही होली जो आने वाली है काब तीन तारिक से होली शुरू है आज तो महिना खतम तीनी दिन बाकी है आज 28 तारिक है तो माता जी का तो अब बिजस शेडूल हो जाएगा और हमारा भी बिजस शेडूल हो जाएगा और फिर हम हुली में जाएंगे कहां से यार दोस्तों मेरी माता जी बार बार पूछती रहती है कि मुझे कितने पैसे मिले मैंने पूछा कहां से तो बोला यूट्यूब से तो दोस्तों फिर आप लोग कुछ ऐसा कर दो ताकि मुझे पैसे मिले और पैसे मिले तो मैं माता जी को कुछ एक गिफ्ट दिला करके इनका मूँ बन कर सको अब बता मैं जूट तो नहीं बोल रहे हैं जब मेरे व्यूस ही नहीं आ रहे हैं तो पैसे कहा से मिलेंगे So please support ताकि मैं अपनी माता जी का मूँ बन कर सको मेरे को व्यूस दिला दीजिए प्लीज इतना खुदसूरत सा नजारा और यह हैं मेरे घर के थिक सामने वाले गार्डन में मेरे हस्बिनने एक नया प्लांटर टावर बना रखा है यह है साड़े साथ फिट का यह देखे इसमें तीन रिंग लगे हुए हैं यह देखिये यह देखिये यह देखिये और यह देखिये तो यहाँ पर हमारा तो हमें तो जो एक हर्याली देखनू को मिलती है मिलती है लेकिन जितने भी जो लोग हमारे घर आते हैं हो बोलते हैं मैं आपके घर आ करके हमारा दिल खुश हो जाता है तो मुझे बड़ा अच्छा सा लगता है बड़ा सुकून लगता है कि चलिए फिर हमारे घर आ करके किसी को अच्छा तो लगता है क्योंकि इतना positivity आती ह हो है इतने फूल इतने हर्याली वह अब जिस किसी जगह पर देखेंगे वह देखें उपर बालकनी में भी यह देखें और अभी यहां पर एक इसमें ब्लूमिंग स्टार्ट होने वाली है उस प्लाट का नाम है अडेनियम अडेनियम में अभी कल्याओं बस आ रही है और यह है मेरा खुबसूरत सा पेड़ चिकू का यह देखें है ना फ्रूटिंग मज्जेदार यह देखें तो इसमें से डेली चीकू मिलते रहते हैं हम इनको तोड करके पकाते नहीं तो इसको हम पेड में ही रहने देते पेड में पकते हैं जो पेड में पकते हैं चीकू, मैं उसका जो स्वाद है ना, वो मैं आपको मतलब बयान ही कर सकते हूँ, इतना स्वाद होता है, बजार के चीकू से तो लाक गुना अच्छा हो था लाक गुना, और कल हमने एक अमरूत तोड़ा था, वो था हमारा अंदर से अमरूत पिंक था और क्या खुश्बू थी उसकी, तो वैसे मैंने उस वराइटे के अमरूद मैंने लगाए हैं अपने घर में, पांच पेल लगाए हैं, चार छट में हैं, यानि कि चार मेरे रूफटॉप में हैं, और एक है हमारा यहां पर, और अब मैं आपको ले चलती हूँ, कहां हमारी और आज आपको दिखाती हो, मेरी माताजीका एक बार हुक्म भी दिखा देती हूँ, हुक्का रेस्ट में हैं, जब हम और बुढड़े हो जाएंगे ना, तब हम भी पियांगे, तो यह हे मेरी माताजीका हुक्काँ बार इस देख रहें यह किसी ने मम्मी को छाज स्थान से लाके दिया था मेरी मम्मी का मेरी सावाकु मा का तंबाकु में भी बहुत वो है तंबाकु में कोई option होता है? नहीं बट मेरी सावाकँ का जब शीवर बटानी उनको रें तंबाकु लेकर कर?" तो बोलेंगी आज तू अच्छा नहीं लाया इस बार, इस बार खुश्बुनी आ रही है, इस बार भल ना रही है, पता नहीं भल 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 क्या बोलती रहती है ममी, अभी निकल गई हैं, इधर से उधर से उधर, इधर से उधर, और अब मैं आप लोगों को लेच चलती मेजी, सुन्दर से नगरी में तो एक पर जोड से बोल दिजए, गव माता की जै, गव माता की जै, तो यह है हमारी गईया माता तो अभी यह पी रहे हैं, पानी यह सब पानी पी रहे हैं, इनको पानी दिया गया है, अभी छतिन की बंद है, छता भी खोल दी जाएगी क्या है, क्या है बाबुलाल, क्या है बाबुलाल, एच्छे नहीं करना फिर देखो तुम निकलो यहां से, आज तुमने रूम में उल्टी किये न, आज तुम यहां से निकल जाओ, निकलो, निकलो, आज किया क्यों तुमने ऐसे गलत काम, क्यों किया, ओ, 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 जो रोड में, हमारी यह जो है, घास उग गया है, उसको साफ कर रहे है, दवाई क्यों डालने हैं, हमें, दवाई बारिश के सीजन में डालते हैं, तो अब थोड़ा लसुन में पानी लगा लेते हूं, उसके बाद जाते हूं, ब्रेकफास बनाते हूं, क्योंकि, कुनार को भी ट्यूशन जाना होगा, और दानी को भी लेट हो जाएगा, तो मैं जाते हूं, फिर नाश्ता बनने, ब्रेकफास, खी, देख रहे हैं, घी, ग जूड़, और रोटी, तो यह मैं देखे आते हूं, मेरी सासुमा को, फिर हम मिलते हैं आप से, तो यह बन रही है, आज मेरे चने की दाल, बन रही है मेरी खढाई में लोहे की कड़ाई में दार बन रही है और ये तॉले में चावल चावल अल्मोस्ट बनी गया थोड़ी सी मैं चटनी बनाऊंगे और हरे प्याज की सबजी अभी पीछे से तोड़ के लाऊंगे तो ये मैंने प्याज लगा है जो इनकी सबजी बनाऊंगे इनको तोड़ूंगी हरे प्याज की सबजी बनाऊंगे दाल चावल प्याज की सबजी और चटनी रायता नहीं बनाऊंगे दही तो हई है ठीक चूँ तो इनको तोड़ती हूँ फिर बनाती हूँ तब तक मैं पसंद आया होगा पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले लफ यू आल